खबर राजस्थान के ब्यावर जिले के सेंदड़ा थानाक शेत्र के गिरी ग्राम से है। जहां पर दिन दहाडे एक अग्यात बदमाश ने घर में अकेली बैठी व्रिद्ध महिला पानी देवी पतनी लाभुराम प्रजापत के गले में पहनी सोने की करीब डेड़ तोला की सोने की कंठी तोड़ कर लूट कर फरार हो गया। वही कंठी लूट की वारदात के दौरान अग्यात व्रिद्ध महिला के नीचे गिरने से हाथ में चोट भी आई। वारदात के दौरान व्रिद्ध महिला के चिल्लाने के बाद अग्यात बदमाश कंठी लेकर फरार हो गया और आसपास के ग्रामीन मौके पर पहुँचे। प्राप्त जानकारी के अनुसार वारदात के दौरान व्रिद्ध महिला पानी देवी घर में अकेली बैठी थी उस दौरान एक अग्यात बदमाश पानी पीने के बहाने घर में घुस कर इस वारदात को अंजाम दिया गया वही वृद्ध महिला पानी देवी के चिल्लाने पर आसपास के ग्रामीन इकठे हो गए तथा सेंदड़ा थाना पुलिस को सूचना दी गए सूचना मिलने के बाद सेंदड़ा थाना प्रभारी जगदीश प्रसाद मए पुलिस जापता मौके पर पहुँचा और वारदात को लेकर मौका मौाइना किया तथा वृद्ध महिला से पूच ताच की गई वही थाना धिकारी ने अग्याद बदमाश को जल्द पकड़ने और वारदात का खुलासा करने का ग्रामीनों को आश्वासन दिया के छाद गारदात का अटाता कि धर मानाश की एपता और वाररण पका जमाएं पित्सोρα प्रकार के पर टील में ने साहिं आखुलान के मैंना का ने सुघा Сाहिं गरा थानि बदमाशा ताच का झालOWने पर नहीं को यह जो कुड़ से पढ़िया सामने से गसीट कर बाल लेकर बागा आई एक पारी बहुत गटना है और यहां पर करिवन डेर तोलगी जो करिवन कंटी है वह जो यहां से लेकर आया है और चोरक अब बता नहीं है संबद्दय की सुचे में कोई है